2024 में केंदर में बनेगी कॉंग्रेस की सरकार हारेगी बीजेपी जदोस आपको दादे की 2024 के लोग सबा चुनाप का ताजा सर्वे आ गया है इस सर्वे ने बीजेपी की लुटिया डुबो दी है और इस बार इस सर्वे के अनुसार केंदर में कॉंग्रेस पार्टी की पूर बहुमत की सरकार बननी है जब की भाजपा चुना भार रही है दरसल आपको दादे की देश की जनता का मूड इसलिए बदला क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी ने पहले तो LPG जो गैस सिलेंडर है उसको केंदर में कॉंग्रेस की सरकार बनने के बाद 500 रुपे में देने का एलान किया उसके बाद अब कॉंग्रेस पार्टी ने एलान किया है कि अगर 2024 में उनकी सरकार केंदर में बनती है तो वो पैट्रॉल डीजल को 60 रपी प्रति लीटर कर देंगे यानि 60 रपे प्रति लीटर पैट्रॉल मिलेगा आपको और 60 रपे प्रति लीटर ही डीजल मिलेगा जो की बीजेपी सरकार में 100 रपे मिलना है तो ये बड़ी अबडेटारी जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी ने ये घोसना की उसके बाद देश की जनता का मूर बदल गया और द वीडियो को आप अंदतक देखत रहिएगा पहले राज की बात ने दोस्तों बिहार की तो बिहार में लोगसवा की 40 सीटे हैं 40 में से मातुर 6 सीटे भाजपा को मिल रही है और कॉंग्रेस का जो इंडिया गठबंदने ने उसको 34 सीटे मिल रही है यहां असुद्धी कॉंग्रेस का जो गठबंदन है उसको 30 मिल रही है यहां बीजेपी बुरी तरह से चुना भार रही है और अंद का यहां खाता भी नहीं खुल पा रहा है वहीं दोस्तों तीसरे राज की बात करते हैं पच्छिम मंगाल की तो पच्छिम मंगाल में भाजपा मार्तर 9 सीटे ही जीत रही है जबकि सारी सीटे कॉंग्रेस पार्टी जीत रही है यानि 33 सीटे कॉंग्रेस जीत रही है यहां पर 42 लोकसवा की सीटे है वहीं दोस्तों बात करते हैं उत्तर प्रदेस की तो उत्तर प्रदेस में 80 सीटे हैं 80 में से 47 बीजेपी को जा रही है 33 सीटे कॉंग् प्रदसन कर रही है वही राजिस्तान की बात करें दोस्तों तो राजिस्तान में 25 सीटे हैं 25 में से 14 सीटे बीजेपी को जा रही है 11 सीटे इंडिया कॉंग्रेस गटबंदन को और अन्न का यहां पर खाता भी नहीं खुला है यानि राजिस्तान में बीजेपी वस अच्छा प पुला है क्योंकि गुजराश से परदान मंत्री मोधी खुद भी आते हैं वहीं दोस्तों बात करते हैं मद्ध प्रडेस की तो मद्ध प्रडेस में बीजेपी की चिडिया ओरती हुई दिखाए दिरें यहां आठ सीटे भाजपा को मिल ले हैं 21 सीटे कॉंग्रेस के को मिल ले हैं मद्ध प्रडेस में कुल 29 सीटे हैं यानि बीजेपी का यहां पर बहुत ही जादा बुरा हाल है वहीं दोस्तों बात करते हैं करनाटक की तो करनाटक में भी भाजपा की लुटिया डूब रही है यहां मात्र 7 सीटे ही बीजेपी को मिल ले हैं कॉंग्रेस को यहां पर 21 सीटे मिल ले हैं करनाटक में कुल मिलाकर 28 लोगसवा की सीटे हैं वहीं दोस्तों बात करे हैं हम उडिसा की तो उडिसा में दोस्तों 21 सीटे हैं 21 में से 4 बीजेपी को मिल ले हैं 11 कॉंग्रेस कर्थबंदन को मिल ले हैं अन को यहां पर 6 मिल ले हैं बीजेपी को अनिसेवी का मातर चार सीटों पर ही संतोस होना पढ़ ला है वहीं दोस्तों बात करते हैं असम की तो असम में 14 सीटे है 14 में से भाजपा को 12 सीटे मिल ले है और जो कॉंग्रेस का इंडिया गठबंदन है उसको 2 सीटे मिल ले हैंāं अनि का यहाँ पर खाता भी नहीं खुला है क्योकि असम में काफी अच्छा प्रदर градffen बीजेपी करतोई दिखाई दे रही है वहीं दोस्तों बात करते हैं केरल की तो केरल में 20 सीटे है 20 में से भाजपा का यहां खाता भी नहीं खुल पा रहा है कॉंग्रेस गठबंदन को 16 सीटे मिल ली है अन्न को यहां पर 4 सीटे मिल ली है यानि केरल में BJP बिलकुल खतम है वहाई दोस्तों दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में 7 सीटे है 7 में से भाजपा को 4 मिल ली है कॉंग्रेस को यहां 3 सीट मिल ली है और अन्न का यहां पर खाता भी नहीं खुल ला है वहीं आपको दादे कि आमादी पार्टी यहां पर कॉंग्रेस के साथ गठबंदन में है तब 3 सीटे जीत रही है वहीं 36 गड़ की बात करते हैं दोस्तों तो 36 गड़ में 11 सीटे हैं 11 में से 6 बीजेपी को जा रही है 5 सीटे कॉंग्रेस के गठबंदन को जा रही है और यहां पर अन्न का खाता भी नहीं खुल पा रहा है वहीं दोस्तों अगर हम बात करें जहार खंड की तो जहार खंड में 14 सीटे हैं 14 में से मात्र 4 सीटे ही बीजेपी को जा रही है जबकि कॉंग्रेस का जो इंडिया गठबंदन है उसको 10 सीटे मिल रही है यह साब तोर से कहा जाए कि कॉंग्रेस को यहां 10 सीटे मिलत भी दिखाई दे रही है वहीं दोस्तो बात करते हैं जम्मू कस्मीर की तो जम्मू कस्मीर में 6 सीटे है 6 में से 3 बीजेपी को मिल रही है 3 सीटे कॉंग्रेस बार्टी को मिल रही है अन्न का यहां पर खाता भी नहीं खुला है असुद्धी नुवेसी की पार्टी भी यहां चुनाब लड़ने का दावा कर रही है वहीं दोस्तों पंजाब की बात करें तो पंजाब में 13 सीटे हैं 13 मैंसे भाजपा को मात्र 5 सीटे मिल सकती हैं और कॉंग्रेस को यहां 8 सीटे मिल सकती हैं अन्ड का यहां खाता भी नहीं कुलाए है वहीं भाजपा के साथ अकाली दल भी सामिले ताम मात्र 5 सीटे मिल ली हैं वहीं दोस्तों अगर हम बात करते हैं मेगाला की तो मेगाल में 2 सीटे हैं 2 मैसे एक बीजेपी को मिल ली है एक ही कॉंग्रेस पार्टी को मिल ली है और अन्न का यहां खाता भी नहीं खुला है यानि मेगाल में भी दौनों पार्टी ताई कर रही है एक परकार से वही दोस्तों अनुणाचल पृदेश की बात करें तो अनुणाचल पृदेस में दो मात्र सीटे हैं दो मेंसे एक बीजेपी को मिल लई है एक कॉंग्रेस को मिल लई है अन्र का है यहाँ पर भी खाता नहीं खोला है दौनों ही पार्टियां बराबर टक्र यहाँ पर दे रही है बाई दोस्तों बात करते हैं महराश्टरा की तो महराश्टरा में 48 सीटे हैं 48 में भाज़पा को 38, कॉंग्रेस पार्टी को 10, अन्र का यहां खाता भी नहीं खुल पा रहा है, यानि यहां पर अन्र की स्तिती बिल्कुल ठीक नहीं है, यहां पर कॉंग्रेस पार्टी अच्छा प्रदसन नहीं करती दिखाई दे रही है, वहीं केंद सासित प्रदेसों की बात करें दोस्तों तो छे सीटे है छे में से तीन बीजेपी को जा रही है तीन कॉंग्रेस पार्टी के गठबंदन को जा रही है अन्ड का यहां पर भी खाता खुलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है यह अच्छा ओपिनियन पूल है वहीं सिक्किम की बात करें तो सिक्किम में एक सीट है एक की एक कॉंग्रेस के गठबंदन को मिल लए है बीजेपी यहां पर सुन है अन्ड भी यहां पर सुन है इन दोनों कोई एक सीट यहां पर नहीं मिल लए है खाली कॉंग्रेस का खाता से किम में खुला है उत्तरखंड की बात करतें दोस्तों तो उत्तरखं में नहीं खुल पा रहा है वहीं बात करते हैं दोस्तों हिमाचल प्रदेश की तो हिमाचल प्रदेश में चार सीटे हैं चार में से एक बीजेपी को जा रही है तीन सीटे कॉंग्रेस पार्डी को जा रही है और अन्न का खाता नहीं कुला है हिमाचल प्रदेश में काफी अच अगर इस ओपीनियन पोल को अच्छा माना जाए ठीक माना जाए और इस ओपीनियन पोल के अनुसार रेजल्ट आ जाते हैं तो इस बार केंदर में पूर वहुमत की सरकार कॉंग्रेस की बनने जा रही है जबकि भाजपा 208 सीटों पर ही हार रही है पांसो तितालिस देश में कुल सीटे हैं पांसो तितालिस में से तीन सीटे असुद्धी नुवैसी की पार्टी भी जीत रही है तीस सीटे जो अन्य गठबनन को मिल ली है तीन सो दो सीटे कॉंग्रेस पार्टी जीत रही है और भाजपा को 208 सीटे ही मिल ली है अगर दोस्त अन्य दलों से गटवनन किये हुए वो सरकार पूर बहुमत की केंदर में बना सकती है जबकि भाजपाग को मातर आठ सीटे मिलने है आपकी क्या राय दोसो इस सर्वे को लेकर तो हमें कॉमेंट में आप अपना जरूर जवाब दें 2024 में केंदर में बनेगी कॉंग्रेस की सरकार हारेगी बीजेपी जदोस आपको दादे की 2024 के लोकसबा चुनाप का ताजा सर्वे आगया है इस सर्वे ने बीजेपी की लुटिया डुबो दी है और इस सर्वे के अनुसार केंदर में कॉंग्रेस पार्टी की पूर बहुमत की सरकार बननी है जबकि भाजपा चुना भार रही है दरसल आपको दादे कि देश की जनता का मूड इसलिए बदला क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी ने पहले तो LPG जो गैस लेंडर है उसको केंदर में कॉंग्रेस की सरकार बनने के बाद 500 रुपे में देने का एलान किया उसके परतिलीटरी डीजल मिलेगा जो की BJP सरकार में 100 रुपे मिला है तो ये बड़ी अपडेटारी जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी ने ये घोसना की उसके बाद देश की जनता का मूड बदल गया और देश की जनता ने रातो रात डिसाइट कर लिया केसवार केंदर में कॉंग् बिहार की तो बिहार में लोगसभा की 40 सीटे हैं 40 में से मातुर 6 सीटे भाजपा को मिल रही है और कॉंग्रेस का जो इंडिया गठबंदने ने उसको 34 सीटे मिल रही है यहां असुद्धी नुवेसी की पार्टी भी एक सीट जीत रही है वहीं दोस्तों बात करते हैं तमिल राज की बात करते हैं पच्छिम मंगाल की तो पच्छिम मंगाल में भाजपा मात्र 9 सीटे ही जीत रही है जबकि सारी सीटे कॉंग्रेस पार्टी जीत रही है यानि 33 सीटे कॉंग्रेस जीत रही है यहां पर 42 लोगसभा की सीटे है वहीं दोस्तों बात करते हैं उत्तर प् वैसे की पार्टी भी जीत रही है और अन्ड का यहाँ पर खाता भी नहीं खुल पा रहा है यानि उत्तर परडेस में बीजेपी काफी अच्छा प्रदसन कर रही है वहीं राजिस्तान की बात करें दोस्तों तो राजिस्तान में 25 सीटे हैं पच्छिस में से 14 सीटे बीजेपी 26 में से 16 बीजेपी को मिल ली हैं, 10 कॉंग्रेस को मिल ली हैं, और अन्न का यहां पर खाता भी नहीं खुला है, क्योंकि गुजराज से प्रदान मंतरी मोधी खुद भी आते हैं, वहीं दोस्तों बात करते हैं, मद ब्रडेस की, तो मद ब्रडेस में बीजेपी की चिड़िया ओरती हुई दिखाए दिरें, यहां 8 सीटे भाजपा को मिल ली हैं, 21 सीटे कॉंग्रेस के गठबंदन को मिल ली हैं, मद ब्रडेस में कुल 29 सीटे हैं, यानि बीजेपी का यहां पर बहुत ही जादा बुरा हाल है, वहीं दोस्तों बात करते हैं करनाटक की, तो करनाटक में भाजपा की लुटिया डूब रही है, यहां मात्र 7 सीटे ही बीजेपी को मिल ली हैं, कॉंग्रेस को यहां पर 21 सीटे मिल ली हैं, करनाटक में कुल मिलाकर 28 लोकसवा की सीटे हैं, वहीं दोस्तों बात करें हम उडिसा की, तो उडिसा में दोस्तों 21 सीटे हैं, 21 में से 4 बी वहीं दोस्तों बात करते हैं असम की तो असम में 14 सीटे है 14 में से भाजपा को 12 सीटे मिल रही है और जो कॉंग्रेस का इंडिया गठबंदन है उसको 2 सीटे मिल रही है अन्ड का यहाँ पर खाता भी नहीं खुला है क्योंकि असम में काफी अच्छा प्रदसन बीजेपी वहीं दोस्तों बात करते हैं केरल की तो केरल में 20 सीटे है 20 में से भाजपा का यहाँ खाता भी नहीं खुल पा रहा है कॉंग्रेस कठबंदन को 16 सीटे मिल रही है अन्ड को यहाँ पर 4 सीटे मिल रही है यानि केरल में बीजेपी बिलकुल खतम है वहीं दोस्तों दिली की बात करें तो दिली में साथ सीटे हैं साथ में से भाजबा को चार मिले हैं कॉंग्रेस को यहां तीन सीट मिले हैं और अन का यहां पर खाता भी नहीं खुला है वहीं आपको उता दें कि आमादी पार्टी यहां पर कॉंग्रेस के साथ गठ बंदन में है तब तीन सीटे जीत वही 36 गड़ की बात करते हैं दोस्तों तो 36 गड़ में 11 सीटे हैं 11 में से 6 बीज़ पी को जा रही है पांस सीटे कॉंग्रेस के गठबंदन को जा रही है और यहां पर अन्निका खाता भी नहीं खुल पा रहा है वहीं दोस्तों अगर हम बात करें जहार खंड की तो जहार पर चुनाब लड़ने का दावा कर रही है। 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 खाली कॉंग्रेस का खाता से किम में खुला है। उत्रखंड की बात करते हैं दोस्तों तो उत्रखंड में पांस सीटे हैं। पाच में से तीन बीजेपी को मिल लए हैं। दो कॉंग्रेस पार्टी को मिल लए हैं। एक और माफ कीजिएका अन्न का यहां पर खाता भी उत्रखंड में नहीं खुल पा रहा है। भहीं बात करते हैं दोस्तों हिमाचल परदेस की। तो हिमाचल परदेस में चार सीटे हैं, चार में से एक बीजेपी को जा रही है, तीन सीटे कॉंग्रेस पार्टी को जा रही है। और अन्न का खाता नहीं कुल ला है। हिमाचल परदेस में काफी अच्छा परदेसन कॉंग्रेस पार्टी कर रही है। वहीं दोस्तों अगर बात करते हैं इस opinion poll की अगर इस opinion poll को अच्छा माना जाए ठीक माना जाए और इस opinion poll के अनुसार result आ जाते हैं तो इस बार केंदर में पूर वहुमत की सरकार कॉंग्रेस की बनने जा रही है जबकि भाजपा 208 सीटों पर ही हार रही है 543 देश में कुल सीटे हैं 543 में से 3 सीटे असुद्धी नुवैसी की पार्टी भी जीत रही है 30 सीटे जो अन्य गठबंदन को मिल ली है 302 सीटे कॉंग्रेस पार्टी जीत रही है और भाजपा को 208 सीटे ही मिल ली है अगर दोस्तों इस सर्वे के नुसार अगर लोगसभा चुनाब 2024 के नतीजे आते हैं तो इस बार पूर वहुमत की सरकार कॉंग्रेस पार्टी की केंदर में बन नहीं है और उससे किसी से गठबंदन करने की जरूद भी नहीं है